शक का कोई इलाज नहीं है। इस बात से इनकार नहीं कर सकते हैं कि पति पत्नी के रिश्ते में अगर शक का बीज लग जाए तो उस रिश्ते को फिर कोई नहीं बचा सकता। ऐसा ही एक मामला अजनी पुलिस स्टेशन की हद में सामने आया है, जहां एक निकम्मे पति ने अपने ही पत्नी के चरित्र पर शक कर उसके पेट में चाकू घोंप दिया। अजनी पुलिस स्टेशन की हद में पति ने पत्नी के पेट में चाकू घोंपने का मामला सामने आया है। जानकारी मिली है कि आरोपी मनीष मेश्राम कई दिनों से कुछ भी काम नहीं करता है, पत्नी के पैसों पे ही पल रहा था। शराब पीना, छोटी छोटी बातों को लेकर पत्नी के साथ झगड़ा करना यह उसका रोज का काम हो गया है। घटना के दिन भी आरोपी मनीष ने पत्नी स्नेहा के साथ झगड़ा शुरू किया, जिसके बाद आरोपी ने स्नेहा के पेट में चाकू घोंपकर जख्मी कर दिया। यह वाकया तब सामने आया जब पीड़िता की बहन पड़ोसिया की सूचना के बाद अपनी बहन से मिलने आई थी। उसी की रिपोर्ट पर अजनी पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
अ, अजनी पोलीस स्टेशनच्या हद्दीमध्ये दिनांक एकोणतीस दहा दोन हजार तेवीस रोजी सायंकाळी आमच्याकडे अ, एक माहिती प्राप्त झाली की अ, सदर जखमी महिलेचा पती नामे मनीष मेश्राम याने त्याची पत्नी स्नेहा मेश्राम राहणार बाबुळखेडा हिला अ, घरात अ, भाजी कापण्याच्या चाकूने अ, अ, जखमी करून गंभीर जखमी केले आहे अशी माहिती मिळाली असता त्यावरून तिची बहीण पायल यांनी पोलीस स्टेशनला येऊन माहिती दिली आणि त्यांच्याच फिर्यादीवरून तक्रार दाखल करण्यात आलेली आहे. यामध्ये मनीष मेश्राम हा कोणत्याही प्रकारचं कामधाम करत नाही आणि त्याची पत्नी जी स्नेहा मेश्राम आहे ती पॅथॉलॉजी लॅबमध्ये लॅब असिस्टंट आहे. परंतु तो तिच्यावर अनेक अ, दिवसांपासून चारित्र्यावर संशय घेत आहे आणि या संशयाच्या कारणावरून त्याने त्याला त्या भाजी कापण्याच्या चाकूने अ, मारून गंभीर जखमी केलेलं आहे. अ, त्या अनुषंगाने आपण कलम तीनशे सात अन्वये गुन्हा दाखल केलेला आहे. आरोपीला अटक केलेली आहे. अ, या आरोपीचं अद्याप रेकॉर्ड अ, कुठलंही मिळून आलेलं नाही आणि ही घटना अ, ते दोघेच घरामध्ये होते आणि त्यांच्यात आपसात वादविवाद झाला, त्यानंतर घडलेली आहे. मग बाजूच्या अ, शेजाऱ्यांनी अ, तिच्या आईला फोनद्वारे माहिती दिल्यानंतर बहीण त्या ठिकाणी आली आणि मग तिने तिला उपचारकामी जी एम सीमध्ये नेलेलं आहे. आता सध्या तिच्या पत्नीवर उपचार सुरू असून जखमीवर अ, तिची तब्येत ठीक आहे.
पति पत्नी में मुख्य रूप से झगड़े का कारण शक ही होता है। ऐसे में पारिवारिक झगड़े बड़ा स्वरूप लेते हैं। जरूरत है कि पति पत्नी ने ऐसे मामलों में इन विषयों पर बात कर मामलों को सुलझाना चाहिए, न कि हिंसक कदम उठाना चाहिए। बहरहाल इस मामले में अजनी पुलिस जांच कर रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ प्रकाश शंखलवार की रिपोर्ट।